हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel the next level में। और आज के वीडियो में मैं झारखंड सचिवालय के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, एक थ्योरी क्लास लेकर के आया हूं, जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना बहुत अधिक है। ये टॉपिक है हमारा झारखंड के प्राचीन और प्रमुख राजवंश। झारखंड के प्रमुख राजवंश, ये भाग एक है और इसमें भी दो या तीन वीडियो आपको जरूर से जरूर मिल जाएंगे। मैं कोशिश करूंगा कि दूसरी वीडियो में भी कंप्लीट करूं, लेकिन मैं इसे ज़्यादा बड़ा नहीं करना चाहता, तो इसलिए दो पार्ट में इसको मैं आपको बताऊंगा और ये खत्म हो जाएगा। इसके बाद मैं आंदोलन स्टार्ट करूंगा, ठीक है, झारखंड में आंदोलन जो भी हुए हैं। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं हम। तो देखिए, शुरू करने से पहले दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक ज़रूर कर दें, ठीक है, ये लाइक करें और इसे शेयर भी अगर आप अपने दोस्तों के साथ कर सकते हैं तो ज़रूर शेयर करें, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक। आप अगर इस पर अच्छा लाइक अगर करते हैं तो मैं ऐसे पार्ट और भी अन्य टॉपिक्स पे भी आपको लेकर के आऊँगा, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक करें और अपने सभी साथियों के साथ इसे शेयर करें। और इसके नीचे आपको वीडियो ये टॉपिक कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही साथ आप मुझे ये भी कमेंट कर सकते हैं कि आपको और किन किन टॉपिक पे वीडियो चाहिए, थ्योरी वीडियो। ओके, चलिए शुरू करते हैं कि झारखंड में जो है, झारखंड में प्राचीन में राज्य निर्माण का कार्य मुंडाओं ने ही आरंभ किया था। तो यहाँ पे आपसे एक डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है ये कि झारखंड राज्य में प्राचीन में राज्य निर्माण का कार्य किसने आरंभ किया था? तो मुंडाओं ने। और बाद में अन्य अन्य राजवंशों ने अपने राज्य स्थापित किया था, यानी कि प्रारंभ किया था मुंडाओं ने। और इसमें तीन राजवंश बहुत प्रमुख रहे हैं जिसका इंपैक्ट बहुत ज़्यादा रहा है। एक तो रहा है छोटा नागपुर के नागवंश, दूसरा रहा है पलामू के रक्सैल वंश तथा सिंहभूम के सिंहवंश। तो इन सब के बारे में हम डिटेल से जानेंगे अपने वीडियो में। देखिए, सबसे पहले आता है मुंडा राज्य, क्योंकि मुंडा राज्य इन्हीं ने सबसे पहले झारखंड में राजवंश की नींव डाली थी। इसे सुतिया नागखंड भी कहा जाता है, इस राजवंश को सुतिया नागखंड भी कहा जाता है। तो यहाँ पर आप देखिए कि झारखंड की जनजातियों में मुंडाओं की प्रधानता थी और राज्य निर्माण की प्रक्रिया भी इन्होंने ही शुरू करी है। ओके, यहाँ पे सबसे उच्च जाति के माने जाते हैं मुंडा, ये आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है यहाँ पे कि छोटा नागपुर में रीता या रीसा मुंडा प्रथम मुंडा जनजातीय नेता थे। ओके, नाम याद रखेंगे आप कि रीता या रीसा दोनों में से दो जगह अलग अलग नाम इनका मिलता है। तो ये प्रथम मुंडा जनजातीय नेता थे और राज्य निर्माण की प्रक्रिया इन्होंने ही शुरू करी थी। और इन्होंने सुतिया पाहन को मुंडाओं का शासक चुना था, यानी कि इन्होंने सुतिया पाहन को मुंडाओं का राजा घोषित किया था।
और नए राज्य का नाम दिया गया सुतिया नागखंड। याद रखेंगे आप कि सबसे पहले राजा बने थे सुतिया पाहन। इसे बनाया था रीसा या रीता मुंडा ने और ये प्रथम जनजातीय नेता थे, ये भी आप याद रखेंगे। छोटा नागपुर में रीता या रीसा मुंडा प्रथम जनजातीय नेता थे, ठीक है। अगर आपसे एग्जाम में ऐसा भी क्वेश्चन पूछा है कि झारखंड छोटा नागपुर के प्रथम जनजातीय नेता कौन थे, तो यहाँ पे आपको बहुत सारे क्वेश्चन दिया जा सकता है कि जैसे जो हॉकी के हमारे प्लेयर हैं जयपाल सिंह मुंडा, या फिर अन्य अन्य नाम भी आपको देंगे, तो बहुत से लोग ये जयपाल सिंह मुंडा में कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन नहीं, जयपाल सिंह मुंडा नहीं, रीसा मुंडा जो है प्रथम जनजातीय नेता थे और इन्होंने सुतिया मुंडा को शासक चुना था शासन करने के लिए, याद रखेंगे। और इन्होंने इनके राज्य का नाम सुतिया नागखंड इन्हीं के नाम पर पड़ा था, ठीक है। और सुतिया ने अपने राज्य को सात गढ़ों और 21 परगनों में विभक्त किया था, यानी कि एक तरह से आप हमारा देश जैसे कि 28 राज्य और अलग अलग जिलों में विभक्त था, इसी प्रकार से इसने अपने राज्य को सात गढ़ और 21 परगनों में विभक्त किया था। इसके सात गढ़ कौन कौन से थे, तो नाम आप देख लें कि लोहागढ़ जो अभी वर्तमान में लोहारदगा हो गया है, हजारीबाग अभी वर्तमान में हजारीबाग ही है, वहीं पालुनगढ़ जो है जो अभी वर्तमान में पलामू हो गया है, फिर मानगढ़ जो कि मानभूम हो गया है, सिंहगढ़ जो कि सिंहभूम, कैसलगढ़ जो कि अभी कैसलगढ़ ही है, और सुर्ग सुरगुजगढ़ जो है वो सुरगुजा अभी हो गया है, ये आप ध्यान रखेंगे। और इसके 21 परगने जो थे वो कौन थे, वो थे ओमदंडा, दोईसा, खुखरा, सुरगुजा, जसपुर, गंगपुर, पोरहट, गिरगा, बिरुआ, लीरा। तो ये सब यहाँ पे आप पढ़ लें, सभी के रीड में नहीं करूँगा। और बहुत से नाम अभी भी एज it is ही बने हुए हैं। आगे है कि सुतिया पाहन द्वारा स्थापित राज्य संपूर्ण झारखंड में, यानी कि आप देख ही सकते हैं कि बहुत बड़े एरिया को इसने कवर किया था, लेकिन ज़्यादा दिन ये नहीं चल सका। इसका बहुत बड़ा रीजन माना जाता है कि यहाँ पर बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार, जैन धर्म का प्रचार प्रसार, ये भी इसका बहुत बड़ा कारण माना जाता है, ठीक है। तो ये जब समाप्त हो गया तो इसके बाद निकल के आया सबसे पहला छोटा नागपुर का कोकरा नागवंश। इसका बहुत ही ज़्यादा इम्पैक्ट रहा है और ये बहुत लंबे समय तक चला। इवन आप कह सकते हैं कि आज़ादी के बाद तक इनके, इनका वंश जो है उन्होंने राज किया, ठीक है। तो यहाँ पे देखें तो छोटा नागपुर में स्थापित नागवंशी राज्य मुख्यतः जनजातियों का राज्य था, ठीक है। ये ये चीज़ आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में कि छोटा नागपुर में जो स्थापित नागवंशी राज्य था वह किनका राज्य था, तो वो जनजातियों का राज्य था। और इस राज्य की स्थापना प्रथम शताब्दी में, प्रथम शताब्दी का मतलब क्या होता है कि जीरो से लेके सौ निन्यानवे साल तक आप कह सकते हैं कि जीरो से लेके निन्यानवे साल तक प्रथम सौ साल के बीच में जो है वो फनी मुकुट राय ने की थी। नाम याद रखेंगे आप, फनी मुकुट राय।
और इसकी राजधानी खुखरा थी। उस समय इसकी राजधानी, शुरुआत में इसकी राजधानी खुखरा थी, ये चीज़ को आप याद रखेंगे। और फनी मुकुट राय द्वारा नागवंश की स्थापना की जानकारी 1789 में नागवंशी राजा दर्पनाथ शाह के द्वारा भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड कार्नवालिस को दी गई थी। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे आप कंफ्यूज हो सकते हैं कि यार यहाँ तो 1789 लिखा हुआ है, तो देखिए ये 1789 में नागवंशी राजा थे दर्पनाथ शाह, इन्होंने गवर्नर जनरल को जानकारी के तौर पे, हिस्ट्री के तौर पे, शायद वो हिस्ट्री लिख रहे हो तो उन्होंने पूछा होगा, तो, तो गवर्नर जनरल को दर्पनाथ शाह ने बताया था 1789 में कि इस वंश की स्थापना फनी मुकुट राय ने की है। ओके, यहाँ पे ये नहीं आपकी 1789 में नागवंशी राज्य का गठन हुआ था, ये प्रथम शताब्दी में हुआ था, आगे हम और भी पढ़ेंगे। नेक्स्ट है कि फनी मुकुट राय का जन्म जो है वो चौंसठ ईस्वी में हुआ था और इन्होंने तिरासी ईस्वी में राजा ये बन गए थे। ठीक है, तो यहाँ पे इस चीज़ को आप याद रखें कि तिरासी ईस्वी में ये राजा बने थे और एक सौ बासठ ईस्वी तक ये रहे थे राजा, याद रखेंगे आप। और 1789 में खबर गया था लॉर्ड कार्नवालिस के पास कि नागवंशी राजा, नागवंशी राज्य की स्थापना ये फनी मुकुट राय के द्वारा की गई थी। ठीक है, नेक्स्ट है कि नागवंशी, नागवंशावली एक, एक किताब है जिसमें नागवंश की पूरा का पूरा वंश के बारे में बताया गया है। तो नागवंशावली के अनुसार सुताम्बे के पार्थ राजा मदरा मुंडा तथा अन्य नेताओं ने अपना समर्थन देकर इसे राजा नियुक्त किया था। ये आप याद रखेंगे कि ये वंशा, नागवंशावली कहती है कि सुताम्बे के एक राजा थे पार्थ राजा, पा, सुताम्बे के पार्थ राजा थे मदरा मुंडा। ठीक है, मदरा मुंडा ये तथा अन्य नेताओं ने इसको समर्थन देकर राजा नियुक्त किया था। और इसने जो है, ये जो फनी मुकुट राय है, ये पुंडरीक नाग एवं वाराणसी के ब्राह्मण कन्या का पुत्र था, या अब ये भी आप ध्यान देंगे। नागवंशावली के अनुसार जो है फनी मुकुट राय एक साकलदीपी ब्राह्मण था। आप ये भी याद रखेंगे कि ये एक साकलदीपी ब्राह्मण था, लेकिन जेके वेबस्टर ने बताया है कि इनका लालन पालन जो है एक कान्यकुब्ज ब्राह्मण ने किया था और उन्होंने ही इसका नाम फनी मुकुट राय रखा था। ठीक है, फनी मुकुट राय एक कान्यकुब्ज ब्राह्मण के द्वारा इनका लालन पालन हुआ था और इन्होंने इसका नाम फनी मुकुट राय रखा था। नागवंशी राजा के पूरब में पंच, पंचेत होगा, यहाँ पे पंचायत नहीं पंचेत राज्य था, ये भी आप याद रखेंगे, पंचेत राज्य था तथा दक्षिण में क्योंझर उड़ीसा राज्य स्थित था। तो दोनों से ही, दोनों पे ही अपना आधिपत्य ये जो फनी मुकुट राय ने है कैसे जमाया, तो देखिए फनी मुकुट राय ने पंचेतों के साथ जो है वो वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे। ठीक है, और फनी मुकुट राय का जो विवाह है पंचेत के गोवंशीय राजपूत घराने में हुआ था, गोवंशीय राजपूत घराने में इसका विवाह हुआ था। और इससे क्या हुआ कि ये पंचेत में अपना राज्य फैला पाया और पंचेतों की मदद से इसने क्योंझर पर अपनी विजय भी प्राप्त की थी। तो क्योंकि पंचेत भी उस समय एक प्रमुख राजवंश था, तो उसकी मदद से इसने क्योंझर पे अटैक किया और उसको भी हरा दिया। तो ये इसका राज्य जो है कहाँ तक फैल गया, तो ये पंचेत से लेकर क्योंझर तक इसका राज्य फैला हुआ था। फनी मुकुट राय राज्य के छियासठ परगने में विभक्त थे, जिसमें से बाईस घटवारी में थे, अठारह खुखरागढ़ में थे, आठ दोईसागढ़ में, सॉरी अठारह ही दोईसागढ़ में और आठ जर्चीगढ़ में था। ये भी आप याद रखेंगे। बाद में फनी मुकुट राय ने सुतियांबे को अपनी राजधानी बनाई। जब ये बहुत लंबा फैल गया तो सुतियांबे को इसने, जो कि अभी रांची में पड़ता है, उसी को अपनी राजधानी बनाई थी। और सुतियांबे में ही इन्होंने एक सूर्य मंदिर की भी स्थापना की, जिसकी, जिसके शुद्धिकरण के लिए पुरी यानी कि उड़ीसा के ब्राह्मण को बुलाया गया था। उस समय पुरी जो जगन्नाथ मंदिर है वहाँ के ब्राह्मण को बुलाया गया था, उन्होंने ही शुद्धिकरण का काम किया था। और उनके शुद्ध, शुद्धिकरण करने पर उनको दो ग्राम यानी कि दो गांव भेंट किए थे, दान में दिए थे, सोरंडा और महुगांवा। सोरंडा और महुगांवा जो है उन्होंने उस ब्राह्मण को गिफ्ट एज अ गिफ्ट दिया था। नेक्स्ट है कि फनी मुकुट राय के समय जनता की जनता मुख्यतः जनजातीय थी और उनके राजा बनते ही, ये मैंने शुरू में ही बताया था आपको कि मुख्यतः जनजातीय थी, लेकिन उनके राजा बनते ही यहाँ पर ब्राह्मण, राजपूत तथा अन्य हिंदू जातियों की संख्या में बढ़ोतरी हुई थी। इन्होंने दरबार खुला कर दिया था इनके आने के लिए, तो ये लोग आए और बसे यहाँ पे। नेक्स्ट है जो क्वेश्चन में कई बार पूछा जाता है कि फनी मुकुट राय को नागवंश का आदि पुरुष माना जाता है। यहाँ पे हम ज़्यादातर इस वंश में फनी मुकुट राय के बारे में ही चर्चा करेंगे, क्योंकि बहुत क्वेश्चन फनी मुकुट राय से एग्जाम में पूछा जाता है। शरद चंद्र अनुसार, सर, शरद चंद्र जो हैं एक लेखक हैं, एक इतिहासकार हैं, इनके अनुसार फनी मुकुट राय ने झारखंड के एक बड़े क्षेत्र रामगढ़, तमाड़ जो कि रांची में है, टोरी जो कि लातेहार में है, बरवा जो कि पलामू में है, तो इन सब क्षेत्र को अपने कब्जे में कर लिया था, अपने नियंत्रण में ले लिया था। ठीक है, वहीं एक चौथा नागवंशी राजा था प्रताप राय, इसने राजधानी बदली सुतियांबे से चुटिया। ये अपने सुतियांबे से चुटिया अपनी राजधानी को लेकर के चला गया था। चुटिया कहाँ पे था? तो ये स्वर्ण रेखा नदी के तट पर था। और नई राजधानी में बाहर से लोगों को बुलाकर बसाया गया था, क्योंकि वहाँ पे उस समय लोग नहीं थे, तो बाहर से लोगों को बुलाकर उसे बसाया गया था। प्रताप राय के राज्य में सर्वत्र शांति व्यवस्था कायम थी, ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है कि ग्यारहवीं सदी के अंत में मध्य प्रदेश के त्रिपुरी के कलचूरी शासकों ने नागवंश पर आक्रमण किया था। ये आप बहुत इंपॉर्टेंट है। कलचूरी शासकों ने इलेवेंथ, इलेवेंथ सदी के अंत में, अब देखिए यहाँ पे इलेवेंथ सदी प्रथम शताब्दी में स्थापना हुई थी, हम इलेवेंथ सदी तक पहुंच गए हैं। यहाँ पे कलचुरी शासकों ने नागवंश पर आक्रमण कर दिया था और कलचुरी शासक लक्ष्मी कर्ण, यहाँ पे उस समय जो लक्ष्मी कर्ण था तो वो कलचुरी शासक था। उस समय नागवंश के राजा थे गंधर्व राय, गंधर्व राय नागवंश के शासक थे। और इसके बाद भीमकर्ण नागवंश का राजा बना था। राय के बाद देखिए कर्ण, कर्ण इसके बाद इन्होंने लगाना, इसी के बाद से कर्ण लगना शुरू हुआ था, क्योंकि इससे पहले गंधर्व राय थे, ठीक है, अभी तक राय लग रहा था, फिर अब से कर्ण लगना शुरू हो जाता है। और नागवंश में जो है कर्ण की उपाधि वो कलचुरी शासकों से ही प्रभावित हो, होकर लगाई थी। लक्ष्मी कर्ण वहाँ पे उसका शासक था और यहाँ पर कलचुरी शासकों से ही प्रभावित होकर क्या है कि ये फिर से कर्ण लगाना शुरू करता है। इसमें क्या है कि नागवंशी राजा जो भीमकर्ण थे, इसो, इसी ने राजधानी का परिवर्तन किया था और इसे चुटिया से खुखरा ले गया था, ठीक है। खुखरा यानी कि जो शुरुआत में सबसे शुरू में राजधानी थी खुखरा, वहां पर यह वापस ले गया था। क्यों ले गया था यह भी हम पढ़ेंगे यहाँ पे। नेक्स्ट है कि भीमकर्ण को सरगुजा के हैहयवंशी रक्सैल राजा के साथ भीषण युद्ध करना पड़ा था। बरवा की इस लड़ाई में भीमकर्ण विजयी हुआ था और भीमकर्ण ने रक्सैलों से जो कुछ लूटा उसमें वासुदेव की एक मूर्ति भी थी, ठीक है, एग्जाम में ये पूछा जा चुका है। नेक्स्ट है कि भीमकर्ण ने सुरगु-, सरगुजा के रक्सैलों को पराजित करके अपनी सीमा जो है वो गढ़वाल तक विस्तृत, विस्तृत कर ली थी, यानी कि इसकी सीमा गढ़वाल तक फैल चुकी थी। और इस समय तुर्क आक्रमणकारी बख्तियार खिलजी के भय से, ठीक है, तुर्क उसमें तर्क, तुर्क आक्रमणकारी बख्तियार खिलजी का भारत में बोलबाला चल रहा था, तो इसके डर से, इसके भय से ही इसने चुटिया से अपनी राजधानी जो है खुखरा स्थापित कर ली थी। और भीमकर्ण ने ही भीम सागर बांध का निर्माण करवाया था, यह भी आप याद रखेंगे, जो कि आज भी स्थित है, आज भी ये है। नेक्स्ट है कि नागवंशी राजा ने डोईसा में नवरत्न नामक पंच मंजिला निर्माण भवन का भी निर्माण करवाया था। नागवंशी राजा ने डोईसा में नवरत्न नामक पंच मंजिला भवन का भी निर्माण करवाया था। और यह राजवंश जो है मध्यकाल व आधुनिक काल तक था, यानी कि आधुनिक काल तक ये, यानी कि आज़ादी के समय तक जो है ये वह राजवंश रहा। नागवंशी राजाओं की अगर मैं राजधानियों का क्रम देखूं तो सबसे पहले जो है, सबसे पहले खुखरा था, तो उसकी चर्चा नहीं करेंगे, जैसे जैसे चेंज हुआ। सबसे पहले सुतियांबे, फिर चुटिया, फिर वापस खुखरा हुआ, फिर डोईसा हुआ, फिर पालकोट और रातूगढ़। ये सब उतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि किसने किसने करवाया, शुरुआत के दो तीन आप अगर याद रखते हैं तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए रहेगा। और वहीं नागवंशावली इसकी चर्चा हमने करी थी, तो इसकी रचना बेनी राम मेहता ने की थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये नागवंशावली। यहाँ से नागवंश नागवंशों की बारे नागवंशों के बारे में काफ़ी जानकारी मिलती है। तो दोस्तों आज के वीडियो में यहीं पे ख़त्म करूंगा और अगले वीडियो में मैं झारखंड के अन्य वंशों के बारे में भी आपको जानकारी दूंगा और उम्मीद कर कोशिश करूंगा कि इसे खत्म कर दिया जाए और नहीं खत्म हो सके तो पार्ट थर्ड में इसको मैं कंप्लीट पूरी तरह से कर दूंगा। उसके बाद एक क्वेश्चन आंसर सीरीज भी इसके ऊपर आएगा, तो आप वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और इसे अपने सभी साथियों के साथ शेयर करके बता दें कि ये झारखंड के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक अभी चल रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, लूँगा आपसे मैं विदा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।